Hey guys welcome and welcome back to my channel so आज का हमारा प्रॉब्लम है sort characters by frequency so इस प्रॉब्लम स्टेटमेंट में हमें क्या दे रखा है? यहाँ पे ना हमें एक स्ट्रिंग एस दे रखा है और इस स्ट्रिंग को हमें सॉर्ट करना है डिसेंडिंग ऑर्डर में based on the frequency of the characters okay तो यहाँ पे आपका आंसर मल्टीपल हो सकता है तो इनमें से आप किसी को भी एक भी टर्न करोगे ना तो आपका ये सबमिट हो जाएगा ओके तो ये प्रॉब्लम क्या है, इसको ना हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, फिर देखेंगे कैसे इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो आपका ये फ़र्स्ट एग्जाम्पल है ट्री तो इसमें टी की Frequency कितनी है? वन है। आर की Frequency कितनी है? वन है। ई की Frequency कितनी है? टू है। तो हमें क्या करना है, इसको सॉर्ट करना है डिक्रीजिंग ऑर्डर में Frequency के बेसिस पे। तो सबसे ज़्यादा Frequency किसकी है? ई की है। तो आपका ई पहले होगा, इसकी Frequency कितनी है? टू है तो टू टाइम्स होगा। फिर आप टी और आर कहीं पे भी रख सकते हैं, किसी भी ऑर्डर में, ठीक है? ये भी आंसर हो सकता है, ये भी आंसर हो सकता है। तो आप दोनों में से किसी को भी रन करोगे तो ये सबमिट हो जाएगा, ओके? तो सेकेंड एग्जाम्पल आप देखो, इसमें क्या दे रखा है? सी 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 ए ए ए तो यहाँ पे सी की Frequency क्या है? थ्री है। ए की Frequency क्या है? थ्री है, ओके? तो यहाँ पे दोनों की Frequency थ्री है। तो यहाँ पे सी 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 ए ए ए भी आंसर होगा, ए ए ए सी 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 भी आंसर हो सकता है। दोनों में से आप कोई भी टर्न कर दो, आपका सबमिट हो जाएगा। ओके? अब आओ अब थर्ड एग्जाम्पल पे। थर्ड एग्जाम्पल में आपका क्या दे रखा है? ए ए बी बी अब ये अपर केस में है और ये लोअर केस में है। तो हमें ना इन दोनों को अलग अलग ट्रीट करना है। तो ये आपको कहाँ से पता चलेगा? जब आप यहाँ पे देखोगे एग्जाम्पल में आपको दे रखा है कि ये जो अपर केस है और ये लोअर केस है, इसे हमें ट्रीट करना है डिफरेंट कैरेक्टर्स की तरह, ठीक है? तो ये अपना डिफरेंट है, तो इसकी Frequency वन होगी, इसकी Frequency वन होगी और इसकी Frequency यहाँ पे मैंने तीन ले रखा है, यहाँ पे दो ही है, तो कोई बात नहीं, चलेगा दोनों। यहाँ पे दो ले लो, यहाँ पे वन ले, थ्री ले लो। तो इसमें से सबसे ज़्यादा किसकी Frequency है? इसकी है, बी की। तो हम बी को पहले रखेंगे, रख लिया। उसके बाद इनमें इन दोनों का तो सेम है, तो आप इसको पहले रख लो या आप इसको पहले रख लो, तो दोनों को हम कर सकते हैं। ओके, तो अब यहाँ पे हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं? देखो, अपने को क्या करना है, स्टोर करना है कैरेक्टर को भी और कैरेक्टर को भी देखना है और यहाँ पे हमें Frequency को भी देखना है, राइट? कैरेक्टर को भी देखना है और इसकी Frequency को भी देखना है। तो इस टाइम आप कौन से डेटा स्ट्रक्चर का यूज़ कर सकते हो? तो आपके दिमाग में पक्का आया होगा कि हम मैप यूज़ कर सकते हैं। तो मैप में ना हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे किस कैरेक्टर का कितना Frequency है ये हमें मैप से पता चल जाएगा। तो हम ऐसे करेंगे क्या, हम एक एक एलिमेंट के थ्रू ट्रावर्स करेंगे। तो पहले अपना टी मिलेगा तो टी की Frequency वन होगी यहाँ पे, फिर आर मिलेगा तो आर की Frequency यहाँ पे वन है, फिर ई मिलेगा, ई की Frequency यहाँ पे वन है, फिर ये ई मिलेगा तो इसकी Frequency टू है, राइट। तो ये आपको मिल गया। अब हमें क्या करना है, सेकेंड एलिमेंट के बेसिस पे हमें अरेंज करना है ना, तो हम क्या करेंगे, इसको वेक्टर में स्टोर कर लेंगे पहले, ताकि हम सॉर्ट कर सकते सके सेकेंड एलिमेंट के बेसिस पे। ओके, तो हम क्या करेंगे ना, वेक्टर जो लेंगे अपना वो वेक्टर ऑफ पेयर होगा, वेक्टर ऑफ पेयर होगा। फर्स्ट आपका कैरेक्टर होगा, दूसरा आपका इंटीजर होगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, टी का वन होगा, फिर आर का Frequency वन होगा, ई का वैल्यू Frequency टू होगा। अब हम क्या करेंगे, सॉर्ट फंक्शन यूज करेंगे जो कि क्या करेगा आपका सेकेंड एलिमेंट के बेसिस पे सॉर्ट करेगा। तो ये क्या करेगा, सॉर्ट कर लेगा। तो ई आप दोनों में कोई भी हो सकता है, पहले ये हो गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे ना, यहाँ पे कर लिया हमने। अब हम एक आंसर स्ट्रिंग ले लेते हैं। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इस एलिमेंट को देखेंगे, ये वेक्टर का क्या है, फर्स्ट एलिमेंट है। तो फर्स्ट एलिमेंट में ये फर्स्ट है वैल्यू है और ये सेकेंड वैल्यू है, ठीक है। तो फर्स्ट वैल्यू हमें क्या करना है, अपेंड करना है यहाँ पे कितने टाइम्स तक, जितने टाइम्स तक सेकेंड वैल्यू है पेयर का, तो टू टाइम्स तक हमें क्या करना है, यहाँ पे अपेंड कर देना। कर लिया हमने, अब ये हो गया। अब हम यहाँ पे आएंगे, ये आर है, आर आपका फर्स्ट वैल्यू है इस पेयर का और ये सेकेंड वैल्यू है। तो हमें क्या करना है, फर्स्ट वैल्यू को ये सेकेंड वैल्यू के टाइम्स तक यहाँ पे अपेंड करना है। तो यहाँ पे वन है तो ये आर हो जाएगा। सेम यहाँ पे भी करना है, टी को अपेंड करना है कितने टाइम्स तक, वन टाइम तक, तो यहाँ पे टी अपेंड हो जाना है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। आप फाइनली क्या करोगे, आंसर को रिटर्न कर दोगे। ओके, तो यहाँ पे ना आप वेक्टर की हेल्प से भी कर सकते हो और एक आप मैक्सिमम प्रायोरिटी क्यू भी यूज कर सकते हो। जैसे आपने यहाँ पे क्या करा, यहाँ पे आपने मैप बनाया, तो मैप की वैल्यू को आप क्या करोगे, एक प्रायोरिटी क्यू ले लोगे। ये क्या करता है, ये मैक्सिमम प्रायोरिटी क्यू होगा। तो जो मैक्सिमम प्रायोरिटी क्यू होगा तो आपको यहाँ पे कैरेक्टर को भी ध्यान रखना है और इसको भी ध्यान रखना है। तो मैक्सिमम प्रायोरिटी का जो सॉर्टिंग होता है ना, वो फर्स्ट एलिमेंट के बेसिस पे होता है। तो हमें इसका देखना है ना मेनली सॉर्टिंग। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट एलिमेंट इंटीजर डालेंगे इसमें और सेकेंड एलिमेंट डालेंगे इसमें हम क्या, आपका कैरेक्टर, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या होगा, वन टी पहले डालोगे तो ये होगा, फिर आर आएगा तो इसका भी वन है तो आर होगा, फिर यहाँ पे क्या होगा, ई टू है तो टू पहले आ जाएगा यहाँ पे और ई यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, आंसर ले लेंगे। सेम यहाँ पे जो करा था प्रोसेस वही प्रोसेस यहाँ पे भी करना है। फर्स्ट एलिमेंट बाहर निकालेंगे तो इसका जो फर्स्ट है और इसका जो सेकेंड है, सेकेंड वैल्यू क्या करना है, फर्स्ट जितने टाइम तक है, Frequency जितने टाइम तक है उतने टाइम तक हम अपेंड कर लेंगे। हमने यहाँ पे क्या करेंगे, ई को दो टाइम तक करेंगे, फिर इसको बाहर निकाल लेंगे, फिर इसको बाहर निकालेंगे। तो ये वन है और टी है, टी को वन टाइम तक अपेंड कर लेंगे, फिर इसको बाहर निकालेंगे, पॉप कर लेंगे इसको आर. तो ये आपका है, दोनों में आप बोलोगे तो आपकी टाइम कम्प्लेक्सिटी भी एन लॉग एन ही होनी है, ओके, क्योंकि सॉर्टिंग हम यूज़ करेंगे इसमें और इसमें आपका प्रायोरिटी क्यू है तो इसमें भी एन लॉग एन यूज़ होता है, ठीक है। तो मैं आपको दोनों कोड दिखा देती हूँ। देखो ये हम, ये आपका वेक्टर है, वेक्टर पे हमने क्या लिया है इनिशियल में, यहाँ पे ये आपका है Frequency, अनऑर्डर्ड मैप होगा, पहला कैरेक्टर होगा, दूसरा इंटीजर होगा, राइट। इसके बाद हम क्या करेंगे, लूप चलाएंगे, एक एक एलिमेंट देखेंगे स्ट्रिंग का, उसके बाद हम मैप तैयार कर लेंगे, ये Frequency आपका तैयार हो जाएगा, ओके। उसके बाद आप क्या करोगे, वेक्टर लोगे पेयर में, पहला कैरेक्टर होगा, उसके बाद इंटीजर होगा, ओके। अब हम क्या करेंगे, वेक्टर में एक एक एलिमेंट को इंसर्ट कर देंगे मैप का, तो मैप का जो वैल्यू होगा एक्स फर्स्ट आप पहले इंसर्ट करोगे, एक्स सेकंड इंटीजर है तो यहाँ पे इंसर्ट होगा, पेयर के फॉर्म में इंसर्ट हो गया। अब हम क्या करेंगे, वेक्टर को सॉर्ट कर लेंगे। तो सॉर्ट में हमने एक कंपैरेटर फंक्शन यूज़ किया है। ये एक्चुअली क्या करेगा, सेकेंड एलिमेंट के बेसिस पे ये सॉर्ट करेगा, और वो भी किस में, डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो ये यहाँ पे A second greater than B second है, ये आपका क्या करेगा, डिसेंडिंग ऑर्डर में करेगा। यही आप अपोजिट में करोगे तो ये क्या होगा आपका डिसेंड, असेंडिंग ऑर्डर में हो जाना है। तो ये आपका क्या है, डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो ये आपको वेक्टर सॉर्ट करके दे देगा। फिर आप क्या करोगे, आंसर में आपको फिर से क्या करना है, स्ट्रिंग बनाना है ना, तो एक एक एलिमेंट देखोगे वेक्टर का, ओके। फिर आप वेक्टर जैसे एक्स निकाले तो एक्स का फर्स्ट जो होगा वो कैरेक्टर है, और एक्स का जो सेकंड है वो आपका क्या है, Frequency है। उतने टाइम्स तक वो कैरेक्टर उसमें अपेंड करना होगा आंसर में, तो इसलिए हमने यहाँ पे फॉर लूप फिर से यूज़ कर लिया है। और ये क्या हो जाएगा आपका एक्स फर्स्ट हो जाएगा, इसमें आंसर में स्टोर हो जाएगा। इस तरह से क्या होगा आपका आंसर बन जाना है, आंसर स्ट्रिंग, और फाइनली आप क्या करोगे यहाँ पे रिटर्न कर दोगे, ओके। तो ये आपका हो गया। और दूसरा आपका होगा प्रायोरिटी क्यू वाला, तो सेम है, हम सेम प्रोसेस यहाँ पे भी करेंगे, मैप लेंगे, मैप में स्टोर करेंगे, फिर प्रायोरिटी क्यू ले लेंगे, प्रायोरिटी क्यू में जो पेयर लेंगे पहले इंटीजर होगा, फिर आपका कैरेक्टर होगा, फिर हम क्या करेंगे प्रायोरिटी क्यू में इंसर्ट कर देंगे। यहाँ पे सॉर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि मैक्सिमम प्रायोरिटी क्यू है आपका, राइट। फर्स्ट एलिमेंट के बेसिस पे ये कर देता है, इसलिए हमने एक्स सेकेंड को बाद में लिया है, मतलब Frequency को पहले ले, ले रखा है इसमें प्रायोरिटी क्यू में, ओके। सेम प्रोसेस से हमें क्या करना है, स्ट्रिंग यहाँ पे एस टी आर नेम से मैंने ले रखा है, ये बहुत पहले मैंने सॉल्व कर रखा था इसलिए मैं सोची समझा देती हूँ ये भी, ओके। तो ये हो जाएगा आपका, ये सेम प्रोसेस जो आपने वहाँ पे आंसर जैसे तैयार किया था, यहाँ पे भी आप वैसे ही तैयार करोगे, फिर स्ट्रिंग को क्या करोगे आप रिटर्न कर दोगे, ओके। तो I hope आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe कर देना। Thank you.